नमस्कार दोस्तों, मैं मनसाराम रमा आपसे स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SM STUDY GURU पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं lekhpal court case की अपडेट के बारे में, और साथ में यहाँ पे लेखपाल आखिर में लेटपाल क्यों बन रहा है, इसका जो लॉजिक है उसको हम डिस्कस करेंगे। साथ में यहाँ पे कट ऑफ, कट ऑफ को लेकर अगर आपके मन में कोई भी आशंका है तो उसको भी हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। साथ में आप लोग सोच रहे होंगे कि एसटीएफ की रिपोर्ट का क्या हुआ और ये सारी चीजें क्या चल रही हैं, तो इसको भी हम यहाँ पे आपको बताने वाले हैं। तो आपको पता है कि चैनल पर जो कुछ भी दिया जाता है सटीक और सही होता है, ऑफिशियल होता है, तभी हम आपके साथ डिस्कस करते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, जिससे कि सभी को पता चल पाए कि आखिर में लेखपाल लेटपाल क्यों बन रहा है, आखिर में सरकार क्या चाहती है, कोर्ट क्या चाहता है और आगे का मसला क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पे आज जो है कोर्ट की सुनवाई थी और कोर्ट की सुनवाई में क्या हुआ है ये केस आप लोग देख सकते हैं। इलाहाबाद बेंच में आज इसकी सुनवाई थी 6 फरवरी 2023 को, जिसको बढ़ा करके अब जो है पंद्रह, पंद्रह फरवरी कर दिया गया है। तो इसको भी आप लोग समझ सकते हैं कि अब जो नेक्स्ट सुनवाई यहाँ पे लगी हुई है वो 15 फरवरी को लगी है। इसमें देखिए उज्ज्वला वाला क्वेश्चन और पूरा वाला क्वेश्चन, दो क्वेश्चन पे ये सुनवाई होनी थी, जो कि अब टल के यानी कि नई जो सुनवाई होगी वो 15 तारीख को होगी और वो भी जो है कंफर्म नहीं है कि 15 तारीख को होती है या फिर आगे और डेट को पोस्टपोन कर दिया जाएगा। आखिर में तारीख पे तारीख क्यों मिल रही है, इसके पीछे का रीजन देखिए सीधा सीधा ये है कि जब तक यहां पे सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा तब तक ये केस जो है फाइनल नहीं होगा, तब तक रिजल्ट नहीं आएगा। यानी कि सीधी सीधी बात आप ये कह सकते हैं कि जब तक जो है बाबा जी जो है चाहेंगे नहीं, बाबा जी जब यहाँ पे आदेश देंगे, उनको जब टाइम मिलेगा कि हम जो है कब तक नियुक्ति पत्र बांट सकते हैं, तो उसी हिसाब से सब कुछ शेड्यूल किया जाएगा। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे सरकार का कोई हस्तक्षेप अभी देखने को नहीं मिल रहा है। इसके लिए आप लोग जो है ट्विटर पे ट्वीट कर सकते हैं या फिर जो भी प्लान करेंगे हम लोग आपके साथ में हैं, आपके साथ जो है मिलजुल करके काम किया जाएगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट सुनवाई जो है 15 तारीख को होने वाली है। 15 फरवरी का भी इंतजार जो है कर लीजिए। आखिर में तारीख पे तारीख मिल रही है, इसके पीछे का कारण सिर्फ और सिर्फ यही है कि जब तक यहाँ पे प्रशासन नहीं चाहेगा या फिर आयोग नहीं चाहेगा तब तक नहीं होंगी चीजें। अब रिजल्ट की अगर हम बात करें तो रिजल्ट देखिए मैंने पहले ही बता दिया है कि यहाँ पे मार्च, मार्च से पहले यहाँ पे रिजल्ट आने की कोई भी उम्मीद नहीं है। इसको एकदम आप जो है गांठ बांध के चल सकते हैं। कुछ लोग यहाँ पे एसटीएफ की रिपोर्ट के बारे में पूछ रहे थे कि जो 15,000 संदिग्ध पाए गए थे उसमें जो है क्या चल रहा है। तो देखिए रिपोर्ट जो है एसटीएफ ने आयोग को प्रोवाइड करवा दी थी। अब आयोग की जिम्मेदारी बनेगी कि जितने भी स्कूल हैं उनको एक बार सीसीटीवी फुटेज देखे और चीजों को फाइंड आउट करे, और जब भी dv हो, देखिए dv जब भी हो तो उन स्टूडेंट्स को यहाँ पे अच्छे से उनका जो है देख, देखभाल किया जाए, उनको जो है पहचाना जाए। तो ये सब चीजें जो है आयोग पे डिपेंड करेंगी कि आयोग आखिर में क्या करता है। बाकी आप लोग सजेशन और सुझाव अपने जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करा करिए, क्योंकि हम आपको हर एक क्वेश्चन का आपके रिप्लाई जरूर करते हैं।
बाकी कट ऑफ जो हमने डिस्कस कर लिया था, कट ऑफ जो मैंने बताया है वही कट ऑफ जाएगी, उसके इधर उधर आप जो है परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कट ऑफ का वीडियो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है चैनल पर विजिट करिएगा, आपको मिल जाएगा। तो ये आज की अपडेट रही है कि कोर्ट केस में आखिर में जो है 15 फरवरी को अब जो है अगली नेक्स्ट डेट लगी है। अब क्या होगा हम अपडेट आपको देते रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.